अपने पाकिस्तानी प्यार के लिए भारत से भाग कर पाकिस्तान गई अंजू लोट आई हैं अंजू के भारत वापस आने की देश में काफी चर्चा हो रही है अंजू वागा बॉर्डर के रास्ते भारत पहुची अमरिटसर एयरपोर्ट से निकलने के बाद अंजू से पूछताच की गई अंजू से पहले आई बी ने लंबी पूछताच की और फिर पंचाब पुलिस ने भी अंजू से पूछताच में कई सवाल किये इस पूछताच में अंजू ने अपने भारत आने की वज़ब ही बताई अंजू ने बताया कि वो अपने बच्चों के लिए भारत वापस आई है उसने पूछताच में बताया कि उसने धर्म बदल कर शादी की है भारत लोटने के बाद अंजू का राजस्थान में उसके ससुराल ही नहीं बलकि उसके माई के मध्यप्रदेश में भी विरोध देखने को मिला जिसके चलते वो अपने माता पिता के घर भी नहीं जा सकती है पूचताच में अंजू ने फीसबुक दोस्त पाकस्तान के नसरुला से धर्म बदल कर निकाह की बात सुईकार की है ऐसे में अब एक बार फिर अंजू को लेकर जम कर चर्चाएं शुरू हो चुकी है इधर अंजू के भारत लोटने के बाद उसके पती अर्विंद की भी प्रतिक्रिया सामने आई है अंजू का पती अर्विंद काफी नाराज है जब अर्विंद को अंजू को लेकर मीडिया ने सवाल किया तो वो अंजू का नाम सुनते ही भड़क गए उसने दो टुक में कहा कि मुझे उसके बारे में कुछ नहीं पता, मुझे क्या मालूं वो भारत आई है या नहीं, मुझे उससे कोई मतलब नहीं है, उसने साथ ही कहा है कि बच्चे उसके साथ ही है, अंजू भारत तो लोट आई है, लेकिन अब ये सवाल खड़ा हो रहा है कि भारत आने के बाद आखिर अंजू किसके पास जाएगी और कहा रहेगी, अंजू का पती अर्विंद पहले से ही भड़का हुआ है, ऐसे में अर्विंद अंजू को साथ नहीं रखेगा, उधर की खबर पर गुस्से में प्रतिक्रिया दी है, ऐसे में आखिर अंजू का ठिकाना कहा होगा, अंजू कहा रहेगी, ये सवाल लोगों में चर्चा का विशय बना हुआ है, उधर भारत लोटने के बाद अंजू ने कहा कि वो भारत लोट कर खुश है, लेकिन अंजू ने प पहले पती से तलाक लेने के बाद अपने बच्चों को पाकस्तान लेकर जाने की कोशिश करेगी, पता दे कि अंजू अलवर जिले में भीवारी में अपने पुर्वपती अर्विंद और दो बच्चों के साथ रहती थी, इधर अंजू की जाने के बाद दोनों बच्चों क की परवरिश अर्विंद कर रहा है ऐसे में वो बच्चों को अंजु के साथ नहीं जाने देगा यह साफ है ऐसे में आखिर अंजु का प्लान क्या है यह देखना होगा कि टाइमस नवन भारत डिजिटल के रिपोर्ट कि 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 आर रे책श कर रे ग्वर्ट